हाय फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का हमारी YouTube channel agriculture tricks by N K में हार्दिक स्वागत करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि एग्रीकल्चर से रिगार्डिंग जितनी भी ट्रिक्स वगैरह होती है हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवाते रहते हैं। इसके साथ साथ ही जो अपन क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं अपने MCQs, तो उनके लेकर आज जो अपन नेक्स्ट वीडियो लेके आए हैं वो है आपके जितनी भी जो नर्सरी वगैरह है या प्रतिकूल मौसम के प्रभाव वगैरह या सब्जी के प्रकार वगैरह है ना, उद्यान के प्रकार, उनको लेकर अपना जो आज का सेशन रहने वाला है तो उनके अपन बात करेंगे। तो उसके अंदर आप लोगों को जैसे कि नर्सरी वगैरह है, उनके प्रतिकूल मौसम वगैरह है, तो उनके क्या प्रभाव रहते हैं, उनसे कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके प्रीवियस पेपरों के अंतर्गत। तो मैं बात करूँ डब्ल्यू के अंदर, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर के अंदर या जेट के अंदर जो आपके मुख्य मुख्य क्वेश्चन पूछे गए हैं तो उन्हीं की मैं बात करूँगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अपन क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन दिख रहा होगा, फलों को पाले से बचाने के लिए सल्फ्यूरिक अम्ल का कितने प्रतिशत का छिड़काव करते हैं। तो जो आपकी जो फसल होती है उसके अंतर्गत जो पाला से बचाने के लिए, जो सर्दियों के अंदर जो पाला पड़ता है उससे बचाने के लिए जो सल्फ्यूरिक एसिड है या सल्फ्यूरिक अम्ल है उसका कितना प्रतिशत का छिड़काव करना चाहिए। तो इसके अंतर्गत आप लोगों को ऑप्शन, चार ऑप्शन दिख रहे होंगे। जो फर्स्ट ऑप्शन है zero point zero one, zero point one percent या 0.5% या 0.001%। तो ऑप्शन नंबर अगर मैं बात करूँ इसके अंतर्गत जो सल्फ्यूरिक अम्ल का छिड़काव किया जाता है या सल्फ्यूरिक एसिड का छिड़काव किया जाता है वो 0.1% जो आपका पाले से बचाने के लिए छिड़काव किया जाता है। तो चलिए अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये क्वेश्चन आपका जेट में 2016 के अंदर पूछा गया था। और अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूँ, बूंद बूंद सिंचाई सबसे अधिक उपयोगी है। तो बूंद बूंद सिंचाई या ड्रिप इरिगेशन है वो कहाँ के लिए यूज़फुल है या ज़्यादा उपयोगी है? फल वाली, फल वाली फसलों में या खाद्यान्न फसलों के अंदर या सब्जियों में या सरसों के अंदर। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो क्या होगा? तो आपको लोगों को पता ही होगा कि जो इसका राइट आंसर है वो सब्जियों के लिए, जो वेजिटेबल्स हैं उनके लिए सर्वाधिक उपयोगी रहता है कौन सा? Drip irrigation. तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है तो आप लोगों को पता होना चाहिए। अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, ग्रीन हाउस पद्धति से फसल उत्पादन को होने वाले लाभ हैं। जो ग्रीन हाउस के अंतर्गत अपन जो फसल उत्पादन करते हैं उनसे क्या लाभ होते हैं? तो अपने सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है ज़्यादा बारिश से फसल का बचाव, या फिर व्याधियों या कीटों से बचाव, या ऑफ सीजन फसलें लेना, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये क्वेश्चन दो हज़ार अट्ठारह, सॉरी, दो हज़ार आठ के अंतर्गत पूछा गया था। तो ग्रीन हाउस आप लोगों ने देखा ही होगा। तो ग्रीन हाउस ज़्यादा बारिश से फसल का बचाव करता है क्या? नहीं, ये अपना कोई मेन पर्पज़ नहीं है ग्रीन हाउस लगाने का कि बारिश से बचाया जा सके, या व्याधियों या कीटों से बचाव के लिए, ये भी अपना मेन पर्पज़ नहीं होता। ऑफ सीजनल फसल लेना कि जो अपन जिस सीजन के अंतर्गत फसल नहीं हो रही उसके अलावा अगर उसको अच्छा उसी टाइप का क्लाइमेट देकर अपन नई फसल ग्रो करते हैं, या फिर ऑफ सीजन वाली फसलें भी उसके अंतर्गत उगाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका तो वो आ जाएगा ऑफ सीजन फसल लेना। तो ग्रीन हाउस के अंतर्गत अपन क्या करते हैं, ऑफ सीजनल फसल लेते हैं।
मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ, अधिकतम सिंचाई क्षमता देने वाली सिंचाई पद्धति कौन सी है? तो इसके अंतर्गत सिंचाई क्षमता पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर आपके सामने फर्स्ट है सरफेस मेथड हो जाएगा, सब सरफेस मेथड या ड्रिप मेथड हो जाएगा या स्प्रिंकलर मेथड। तो जो आपके अधिकतम सिंचाई क्षमता देने वाली पद्धति कौन सी होगी? तो आप लोगों को पता है कि जो सबसे ज़्यादा वाटर यूज एफिशिएंसी है वो किसकी होगी, जो दक्षता होगी वो आपकी एफिशिएंसी किसकी होगी, ड्रिप मेथड की, क्योंकि इसके अंतर्गत जो वाटर का जो लॉस होगा वो ज़्यादा नहीं होगा और ज़्यादा प्लांटों को अवेलेबल होता है इसके अंतर्गत। तो अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, इनमें से कौन सी फसल में बूंद बूंद सिंचाई पद्धति का इस्तेमाल किया जा सकता है? तो अपने पास में चार क्रॉप्स दी हुई है, इनमें से कौन सी फसल है जिसके अंतर्गत अपन आसानी से ड्रिप इरिगेशन का यूज़ कर सकते हैं? तो ऑप्शन वन है टमाटर के अंतर्गत, ऑप्शन नंबर बी है आलू में, ऑप्शन नंबर सी है गेहूं के अंदर, ऑप्शन नंबर डी है मूंगफली के अंतर्गत। तो आई होप आप लोगों को पता ही होगा जो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा पोटैटो, या जिसे मैं बोलूँ कि आलू। आलू के अंतर्गत अपन ड्रिप इरिगेशन की पद्धति का इस्तेमाल अपन कर सकते हैं। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस फसल पर पाले का सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिए जाते हैं कि जो पाले से सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है किसके ऊपर पड़ता है, या फिर मैं बात करूँ डायरेक्ट ऐसे पूछ लिया जाए आपसे कि पाले से बचाने के लिए कौन किसका छिड़काव किया जाता है, तो सल्फ्यूरिक एसिड का छिड़काव किया जाता है। तो वो कितनी परसेंट होती है, जीरो पॉइंट वन परसेंट का छिड़काव आपका किया जाता है। तो अपने पास में क्वेश्चन क्या है, किस फसल पर पाले का सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है? तो आपके सामने फर्स्ट है पपीता है, संतरा है, अनार है या नींबू है। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा फ्रेंड्स, जो आपके पपीता हो जाएगा उसके ऊपर पाले से सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है। आपने कई बार सर्दियों के अंदर देखा भी होगा कि जो पपीता के पेड़ वगैरह हैं वो जलने लग जाते हैं। अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो सर्दी के मौसम में फल व फसलों पर पाले के प्रभाव को निम्नलिखित का छिड़काव करके कम से कम किया जा सकता है। तो मैंने अभी पहले ही ये चीज़ पहले भी दो बार दोहरा चुका हूँ कि जो सर्दियों के मौसम के अंतर्गत जो पाला पड़ता है उसे बचाने के लिए किसका छिड़काव करते हैं और कितना परसेंट कम से कम करना चाहिए। तो H two S O four का zero point one percent, H two S O four का one point zero percent, H two S O four का फाइव पॉइंट ज़ीरो परसेंट या H two S O four का फाइव परसेंट छिड़काव करना चाहिए। तो ये चीज़ अपन ने पहले ही बात कर ली थी कि जो आपका सल्फ्यूरिक एसिड है तो उसका कितना छिड़काव करना चाहिए, ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट। तो ये ऑब्वियसली बात है कि ये तो सभी को आता ही होगा।
अगर अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलूँ तो इसके अंतर्गत क्या क्वेश्चन देखने को मिल रहा है अपने को, सब्जियों में नर्सरी तैयार करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त स्थान होता है। तो सब्जियों की नर्सरी तैयार करने के लिए जो अपने पास में जो स्थान होगा वो कौन सा उपयुक्त होगा, तो अपने पास में चार ऑप्शन दिए गए हैं। वह क्षेत्र जिसमें छाया के लिए छाया के लिए पर्याप्त मात्रा में वृक्ष हो, तो ऐसा स्थान होना चाहिए कि जहाँ पे छाया के लिए पर्याप्त मात्रा में वृक्ष हो। या फिर ऑप्शन नंबर टू है वह क्षेत्र जो सम जल क्रांति से मुक्त हो। या ऑप्शन नंबर तीन है आपके साथ में कि वह भू क्षेत्र जो बहुत अधिक उर्वर हो, या उपरोक्त सभी। तो इसके अंतर्गत अगर ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलें तो इसके लिए क्या हो जाएगा आपके, तो जिस क्षेत्र में छाया के लिए पर्याप्त मात्रा, वह क्षेत्र जिसमें छाया के लिए पर्याप्त मात्रा में वृक्ष हो, बिल्कुल सही बात है। वह क्षेत्र जो जल क्रांति से मुक्त हो, बिल्कुल, अगर जल की कमी रहेगी तो कैसे ग्रो कर पाएंगे। वह क्षेत्र जो भू क्षेत्र जो बहुत अधिक उर्वर और उर्वर ही नहीं होगा तो अपन कैसे ग्रो कर पाएंगे। तो ये सभी चीज़ लागू होती है, तो इसलिए अपन राइट आंसर क्या मान लेंगे इसका, उपरोक्त सभी। अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ, द्विवर्षीय फसल का एक मुख्य ज्वलंत समस्या है। तो जो द्विवर्षीय होती है उसमें जो ज्वलंत समस्या है वो किसमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, तो वो खजूर हो जाएगा, आम हो जाएगा, बेर हो जाएगा या केला हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो आपका मैंगो है उसके अंतर्गत आपको देखने को मिल जाएगी ये समस्या। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ, ये आपका AGRICULTURE SUPERVISOR के अंतर्गत पूछा गया क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सी विधि को सघन बागवानी कहा जाता है? तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अगर आप इनके डेफिनेशन पे भी जाओगे तो काफ़ी कंफ्यूजिंग रहता है, लेकिन अपन क्वेश्चन की बात करते हैं डायरेक्टली। पहले ट्रक गार्डनिंग को बोला जाता है, किचन गार्डनिंग को बोला जाता है सघन, या फिर बेमौसमी बेमौसम जो फोर्सिंग गार्डनिंग गार्डनिंग होती है उसे, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा फ्रेंड्स? तो इसका जो राइट आंसर हो जाए ना वो किचन गार्डनिंग हो जाता है। तो किचन गार्डनिंग क्या होती है? सघन बागवानी भी कहा जाता है किचन गार्डनिंग को। तो ये किचन गार्डनिंग है वो सघन बागवानी का एग्जाम्पल होता है। तो आई होप आप लोगों को पता ही होगा ये। तो सीढ़ीनुमा वृक्षारोपण आमतौर पर प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन अपने पहले भी सेशन के अंतर्गत रिपीट हो चुका है कि जो अपने सीढ़ीनुमा वृक्षारोपण का आमतौर पर कहाँ प्रयोग किया जाता है, जहाँ पर पहाड़ी क्षेत्र वगैरह होता है। तो इस चीज़ के अंतर्गत तो कुछ क्वेश्चन ही नहीं है, तो पहाड़ी क्षेत्रों के अंतर्गत हो जाएगा, जिसे अपन कंटूर फार्मिंग बोल रहे थे जो पहाड़ी क्षेत्रों में कर रहे थे। तो ये क्वेश्चन तो आप लोगों को अपन ने तीन चार बार सोल्व कर लिया पहले ही। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछ लिया गया है और कई बार रिपीट हो चुका है। पौधशाला में पौधशाला में मिट्टी शोधन के लिए सबसे उपयुक्त रसायन है। जो कि आपकी पौधशाला होती है उसके अंतर्गत जो मिट्टी का शोध करते हैं ना, सही उसको स्टरलाइज करते हैं या फिर उसको कीटों से उनसे बचाते हैं, तो उसके लिए कौन सा जो आपका जो अम्ल होगा या फिर जो आपका केमिकल होगा, रसायन होगा, वो कौन सा उपयोगी है? तो आप लोगों के सामने है सल्फ्यूरिक अम्ल, मैं बात करूँ हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हो जाएगा, मार्मल्डिहाइड हो जाएगा, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो मार्मेल्डिहाइड हो जाएगा, जो पौधशाला में मिट्टी शोधन के लिए किया जाता है। और सल्फ्यूरिक अम्ल अपन ने पहले ही पाले के लिए यूज़ कर लिया था, ये आप लोगों को पहले ही बता दिया था। अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की, पाले से निम्न में से कौन सी फसल अधिक प्रभावित होती है? पाले से अपन ने पहले तो बात की कि अगर मैं फ्रूट्स की बात करूँ तो उसके अंदर पपीता देख लिया था कि वो सबसे ज़्यादा पाले से प्रभावित हो रही थी। अगर मैं अब बात करूँ वेजिटेबल्स के अंतर्गत, तो वेजिटेबल्स के अंतर्गत पाले से ज़्यादा प्रभावित कौन होती है? फूल गोभी, टमाटर, गाजर, प्याज। तो ऑब्वियसली बात है कि फूल गोभी के अंतर्गत ब्लांचिंग वगैरह कर देते हैं, ऊपर से ढक देते हैं तो उतना कुछ प्रभाव नहीं पड़ता। गाजर आपके मिट्टी के अंदर होती है तो उसका भी इतना कोई खास प्रभाव नहीं पड़ता। जो सर्वाधिक प्रभावित होती है ना फसल इसके अंतर्गत, वो आपको टमाटर दिखने को मिल जाएगी। तो टमाटर के अंतर्गत क्या होता है, ज़्यादा अगर पाला पड़ता है तो कई बार पूरी की पूरी फसल चौपट हो जाती है। तो ये क्वेश्चन भी आपको पता चल गया कि टमाटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की, सामान्य तौर पर एक नर्सरी के अंतर्गत क्षेत्र के औसतन कितने भाग में मातृ वृक्ष लगाने की अनुशंसा की जाती है? तो मातृ वृक्ष लगाने की कितनी अनुशंसा की जाती है, ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये कई बार पूछ लिया गया है। तो इसके अंदर दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, तो इसका जो राइट आंसर हो वो तीस परसेंट अपने अनुशंसा की जाती है मातृ पौधे लगाने की। अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं, एक हेक्टेयर में टमाटर की पौधे लगाने के लिए नर्सरी में कितने क्षेत्रफल पर बीज बोना चाहिए, कि जो अपने नर्सरी तैयार करने के लिए कितना एरिया होना चाहिए वो चीज़ पूछा गया है। तो दो सौ पच्चीस वर्ग मीटर या चार सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस या आठ सौ पच्चीस। तो इसका राइट आंसर वो हो जाएगा दो सौ पच्चीस वर्ग मीटर के अंतर्गत अपने को क्या लगानी चाहिए, नर्सरी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, ये क्वेश्चन आपका डबल ए ओ के अंतर्गत पूछा गया है। जो दायरा है या दियारा है भूमि किन सब्जियों की खेती के लिए संबंधित है? तो जो दियारा लैंड है तो वो कौन सी सब्जियों की खेती के लिए है? सोलेने सोलेनेशियन वर्ग के लिए, पत्ता गोभी या सॉरी गोभी वर्गियों के लिए, और कद्दू वर्गियों के लिए या पत्तीदार सब्जियों के लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो जो कद्दू वर्गीय फसल होती है उनकी। और दियारा लैंड कौन सी होती है, जो भी जैसे नदी वगैरह होती है उनके आसपास वाले क्षेत्र होते हैं तो उनके अंतर्गत ये कद्दू वर्गीय फसलें उगाई जाती है, उसे ही दियारा खेती भी बोला जाता है, जो दियारा लैंड के ऊपर की जाती है। तो आई होप फ्रेंड्स कि ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल रहे होंगे। अगर यूज़फुल हो तो अपने फ्रेंडों के पास में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें। Thank you friends.